दोस्तों, आज 2 अप्रैल है और 2 अप्रैल 2018 को एक आंदोलन हुआ था जो स्वयंभू आंदोलन था। किसी ने उसका नेतृत्व नहीं किया था, लेकिन एक ऐसा आंदोलन जो आज भी सबको याद है। एट्रोसिटी एक्ट को जब कमज़ोर कर दिया गया था सरकार द्वारा, मोदी सरकार द्वारा, उस वक्त ये आंदोलन हुआ था, बड़े पैमाने पर हुआ था, बड़े पैमाने पर लोग इससे जुड़े थे और किसी ने इसका नेतृत्व नहीं किया था, लेकिन समाज खुद उठकर सामने आया था। कारण ये था क्योंकि एक बहुत बड़े उनके अधिकार को ख़त्म कर दिया गया था, ख़ासतौर से बहुजन समाज के एससी और एसटी के जो अधिकार हैं था, जो कानूनी उन्हें एक विशेष अधिकार मिला था, उसे कमज़ोर करने की कोशिश की गई थी। इसके खिलाफ बड़े पैमाने पर शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लोग सड़कों पर आए। नेतृत्व किसी ने नहीं किया, लेकिन फिर भी इस आंदोलन का असर बहुत ज़बरदस्त रहा कि सरकार को इसके आगे झुकना पड़ा था। लेकिन इस प्रकार के आंदोलन क्या हर बार सामाजिक समस्याओं, खासतौर से एससी और ST, schedule caste, schedule tribe के लोगों की जब समस्याएं आती हैं, जब उनके ऊपर किसी प्रकार के अत्याचार होते हैं, तो क्या हर बार इस प्रकार के आंदोलन की हम उम्मीद कर सकते हैं? क्या हर बार ऐसा स्वस्फूर्त आंदोलन जिसका नेतृत्व कोई न कर रहा हो, फिर भी बड़े पैमाने पर लोग सड़कों पर उतरकर अपने अधिकारों के लिए लड़े, क्या ऐसे आंदोलनों की हम अपेक्षा इस समाज से कर सकते हैं? वर्तमान परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो इसके पहले भी, यानी 2018 से पहले भी और 2018 के बाद भी बहुत सारे आंदोलन होते हैं, लेकिन वो किसी व्यक्ति विशेष, खासतौर से कोई राजनेता, जो एक तरह से आंदोलन न होकर उस राजनीतिक नेता की रैली होती है, जो अपना एक तरह से वो जोश या अपना एक बड़ा वोट बैंक दूसरे पार्टियों को दिखाने के लिए रैली करता है, अपना जनाधार दिखाने की कोशिश करता है, अपनी ताकत दिखाने की कोशिश करता है, वो राजनीतिक रैली होती है। लेकिन हम उसे आंदोलन की श्रेणी में नहीं रख सकते। बहुत सारे आंदोलन होते हैं जिसमें वामन मेश्राम जी का आंदोलन भी हम रख सकते हैं। वो ईवीएम के खिलाफ आंदोलन करते हैं, कभी जेल भरो आंदोलन करते हैं, कभी अलग अलग मामलों को लेकर आंदोलन करते हैं, लेकिन वो बामसेफ का आंदोलन होता है। उसे कह दिया जाता है कि वो बामसेफ का आंदोलन है, वो जन आंदोलन नहीं कहलाता है। कारण यह है क्योंकि उसे वामन मेश्राम करते हैं। मायावती अगर कोई आंदोलन करती हैं तो उसे रैली कह दिया जाता है, वो एक तरह से आंदोलन का स्वरूप नहीं होता। वो कह दिया जाता है कि वो एक तरह से टाइप्ड हो जाता है कि वो बसपा की अपनी समस्या है या बसपा का आंदोलन है।
इसलिए दूसरे पार्टियों से ताल्लुक़ रखने वाले शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब के लोग या बहुजन समाज के लोग उनसे नहीं जुड़ते। बहुत लोगों को तो बहुजन समाज, बहुजन शब्द से भी नफरत हो गई है। वजह यह है क्योंकि वो एक किसी खास पार्टी ने अपने पार्टी के नाम में उस शब्द को इस्तेमाल किया है, इसलिए भी दिक्कत है। बहुत लोगों को दलित शब्द से दिक्कत है। हालांकि बहुत साल पहले दलित पैंथर नाम का एक बड़ा संगठन था जो दलितों की आवाज़ों को, दलितों की समस्याओं को उठाता था, दलित की आवाज़ को सरकार के सामने बहुत मजबूती के साथ में रखता था। लेकिन इस शब्द से दिक्कत इसलिए है क्योंकि एक विशेष पार्टी ने इस शब्द का इस्तेमाल बार बार किया। तो यहाँ पर हम ये देख पा रहे हैं कि जो टूट नज़र आती है, जो आंदोलनों में बिखराव नज़र आता है, या समस्याओं को हम अलग अलग पार्टियों की समस्या या अलग अलग दलों की समस्याओं में बांट दिया करते हैं, या इस तरह से एक हम कहें कि बांट दिया गया है। अगर कोई अत्याचार राजेंद्र पाल गौतम पर होता है तो वो समस्या सिर्फ राजेंद्र पाल गौतम की हो जाती है। वो इसलिए बाकी लोग नहीं जुड़ते क्योंकि वो एक अलग पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं। कोई समस्या या कोई अत्याचार या गलत तरीके से फंसाया जाता है लालू प्रसाद यादव को, तो वो उनकी पार्टी का मसला हो जाता है, दूसरे लोग उन्हें साथ नहीं देते। यही बात मुलायम सिंह और यही बात जो है मायावती पर भी लागू होती है। उनके साथ अगर कोई गलत होता है तो वो उनकी समस्या हो जाती है। अब तो और एक बात हो गई है बहुजन समाज में भी। अब ASP यानी कि चंद्रशेखर आज़ाद जो हैं वो एक अलग तरीके से अपने नौजवानों की टीम को लेकर चल रहे हैं। लेकिन क्या ये पूरा आंदोलन सामाजिक आंदोलन बन सकता है जैसे कि 2 अप्रैल को आंदोलन हुआ था? कारण क्या है कि लोग उस तरह से एकजुट नहीं हो पाते। आज हम देख रहे हैं कि बहुत सारे छात्र हैं जो दलित छात्र हैं, वो अपने अधिकारों को लेकर, अपने हो रहे अत्याचारों के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन टुकड़ों टुकड़ों में उनका आंदोलन चल रहा है। वर्धा यूनिवर्सिटी का आंदोलन हम देख लें कि वर्धा यूनिवर्सिटी में एक दलित छात्र पर अत्याचार हो रहा है, उसको PhD award नहीं की जा रही है, उसकी थीसिस को जांच के लिए नहीं भेजा जा रहा, बल्कि उसके खिलाफ बहुत सारे कार्रवाई कर दी जा रही है। हमने कल देखा कि रामनवमी के दिन जो है बहुत सारे छात्र यूनिवर्सिटी के कैंपस में, जहां पर वो दलित छात्र जो है अपना सत्याग्रह आंदोलन कर रहा है उस गेट के सामने, वहां पर रामनवमी के जुलूस के रूप में बहुत सारे छात्र जय श्री राम का नारा लगाते हुए आते हैं और आंदोलन कर रहे विद्यार्थियों के साथ में मारपीट करते हैं, वहाँ रखी फोटोज़ को वो गिरा देते हैं, तोड़ फोड़ करते हैं और एक तरह से वो वहाँ की जो ब्राह्मण जो लॉबी है, जो वहाँ की जो एक तरह से हम मैनेजमेंट जो हम कहते हैं, जो ब्राह्मण मैनेजमेंट है, उसके पक्ष में जो है वो इस आंदोलन को ख़त्म करने की कोशिश में वो सामने आते हैं। लेकिन प्रतिक्रिया स्वरूप बाहर तमाम हम क्षेत्रों को अगर देखें, बाहर से कोई प्रतिक्रिया नहीं आती है। कारण ये क्योंकि जो रजनीश आंबेडकर हैं वो ज़्यादातर अपना समय जो है बसपा के आंदोलन को सामने रखने या बसपा के आंदोलन में वो शामिल होते नज़र आते हैं, इसलिए दूसरी पार्टियों से जुड़े हुए दलित नेता उसके समर्थन में नहीं आते या दूसरे लोग समर्थन में नहीं आते या दूसरी विचारधारा रखने वाले दलित चिंतक भी उनके समर्थन में नहीं आते। कारण हमने आंदोलनों को पार्टियों में, नेताओं में, अलग अलग तरीके विचारधाराओं में बांट दिया है। ये आंदोलन का बंटवारा है और यही वजह है कि जितनी भी समस्याएं हैं, जितने भी अत्याचार हैं, वो फल फूल रहे हैं। उन्हें एक तरह से एक बैकअप मिल जाता है कि आंदोलन जो है इनका बटा हुआ है, अलग अलग नेताओं में, अलग अलग विचारधाराओं में, अलग अलग लोगों में, अलग अलग पार्टियों में, और इसी का लाभ उठाती है दूसरी सरकारें, दूसरी विचारधाराएं, जो एक तरह से मनुवादी विचारधाराएं हैं, वो इसका लाभ उठाते हुए लगातार इस वर्ग पर अत्याचार कर रहे हैं, इनके अधिकारों को कम कर रहे हैं, इनके साथ में दुर्व्यवहार कर रहे हैं। और हम देख रहे हैं कि आंदोलन उस तरह से स्वस्फूर्त होकर, एकजुट होकर किसी के लिए सामने नहीं आता है, लोग सामने नहीं आते हैं। आपको भी सोचना होगा कि आखिर हम जा किस तरफ रहे हैं। क्या 2 अप्रैल हम फिर से कर सकते हैं? आज जबकि संविधान खत्म हो रहा है, एक तरह से खत्म हो गया है, तमाम अधिकार खत्म हो जा रहे हैं, वोट का अधिकार भी एक तरह से खत्म हो गया है जब से ईवीएम आया है। लेकिन क्या हम वाकई इस मामले में भी एक मत हैं? सोच कर देखिएगा।